आपका मेरे चालेंड में बहुत स्वागत है तो चलिए बहुत बड़ी असी आपके साथ रेस्पी शेयर करें जिसके लिए हम अच्छा खासा पे करते हैं जो कि अब घर में बहुत इजी लिए और बहुत असानी से बना सकते हैं इसके लिए लिया है मैंने तीन से चाल बड़े प्यास और तीन ही मैंने लिये है टामाटा इन्हें सब को मैंने बारिक बारिक चॉप कर लिया है और सेफरेटली रख भी लिया है और अब हमें चाहिए सरसो का तेल पहले पैन अच्छे से गरम करने के बाद में इसमें हम डाले तो आप कोई भी cooking oil डाल सकते हैं जो भी आप कहाया चाता हूं यहां पर मैंने यह सरसो का तेल अच्छे से घरम होने के लिए रख दिया है जब तक गरम होता है आगे प्रिपेशन करेंगे हम तो यहां पर मैंने डाला है एक चमच भरके जीरा तेकि अच्छे से तेल घरम हो च देखकंते हैं ईच्छान डेवले काटे गारबेसर करते हैं मेस था रख दकेंगे अगर्या न्मौट कर दा लोग ही के अभल चान सब्सक्राइब के ज़िएगा मेरा चैनल प्याइकन को ज़रूर प्रैस कीजेगा ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकिशन आपको सबसे पहले मिले तो यहां पे मुझे यह प्यास को इस तरीके से पकाना है कि इसमें कच्छा बंद निकल जाए और यह जादा पके भी नहीं तो इस तरीके का ट् कर रही हूं और बहुत बड़ी असे इसको भी हम भूलेंगे देखिए बिल्कुल मैंने ओवर नहीं प्यास ब्राउन करें हैं नहीं भूने हैं इनको सिरफ मैंने इनको जब ट्रांस्पेरिंट आ हो जाता है प्यास का कलर तब मैंने तब तक होना है यहां पे डाले हैं जीरे का पाउडर है इन सभी बेसिक से मसालों को हम अच्छे से पहले भून लेंगे बहुत अच्छे से भूनना है और इसको भूनने में हल्प करेगा पानी तो हाँ जी मैं यहां पर पानी का यूज़ कर रही हूं बहुत अच्छा सा हमें इसको पकाना है क्योंकि हमें मसा जलने से बचाने के लिए ही इस पानी को एड़ करना है यह देखिए बहुत अच्छे से मसाले हमारे भुन गये हैं और बिल्कुल अलग हो चुका है और यहां पर मैं डाल दूंगे यह कटा हुआ टमाटर तो टमाटर को भी अच्छे तरीके से हम यहां पर भून लेंगे और बहुत बढ़े आसी हमें यहां से यह मसाला बनके तयार हो जाये बहूत यह अच्छा खाने के लिए और बाहर की तरफ चाते हैं ढाबो पे और घर बहूत इसली बन जाता है तो फिर भायर ही यहां पर मैं लिए दुछा कर्ड़िया है क्टिस्ट कि प् cu कर देंगे ताकि यह बहुत बढ़िया से हमारा टमाटर कल जाए तो यहां पर यह देखें टमाटर बहुत अच्छे तरीके से मैशी हो चुके थे तो मैं तोड़ा से इसको अभी प्रेस करते हुए इस तरीके से इसको अच्छे से पका लोंगे बहुत बढ़िया से इसको पका लेना है हमें और बहुत अच्छी सी यह हमारी पेज ही है तो हमारा यह बहुत अच्छी तरीके से भनना जरूरी है और अब मुझे चाहिए यहाँ पर पनीर तो यहाँ पर मैरे तकरीबन डेड़ से 200 ग्राम का टुकड़ा लिया है पनीर का और मैं इसे पतली वली जो हमारे ग बना रहे हैं इसे भुझी भी बोलते है पनीर की तो यह इस तरीके से करंबल भी करके बना सकते हैं बहुत यही लगती है आप दोनों तरीके से बना सकते हैं मैंने दोनों तरीके से इसको पनीर को करके ले लिया है बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आत यह इतनी बड़िया लगती है यह पनीर की भुजी बहुत ही टेस्टी लगती है तो यहां पर मैं अच्छी तरीके से जब हमारा टमाटर और जो प्याज का मसाला है यह तैयार हो जाएगा उसके बाद में इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और बहुत अच्छी तरीके से हमें है पुन्आ है उबड़ने पुन्न हमें पनीर को सिरफ हमें इसको अच्छे से लिएना है ताकि सारी क्रेवी को अपने में अपस़र्प कर ले तो बहुत बढ़ी देना अब पर आत्रा आप अरहा है और बहुत अच्छा लग रहा लंच में दीजिए या बरेकफस्ट में बनाई है बहुत ही ईजी और बहुत ही बढ़िया यह रेस्पी बनके तयार होती है देखे कितनी बढ़ी असी बनगी है फाइनल मैंने किया है इसको गरम मसाले के साथ में तो यहां पर मैंने बढ़ फॉर्ट चमर डाला है गरम मसाला उपर से डाल दिया है हरा धनिया जो इसके टेस्ट को और जादा बढ़ाएगा और यह देखे हमारे बहुत बढ़िया सी भनीर की बुजिया बनके हो गई है तैयार आशा करते हैं आपको यह रेस्पी हमारे बहुत पसंद आई होगी पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीज किएगा इसफिस ग्मीर कीजोश नचान वागों को सब्सक्राइब कीजिएगा मेरा चैनल भाइएकन को ज़रूर ही प्रेस कीजिएक तैकि सारे वीडियो के नोटिफिकरिकेशन है आप को सबसे पहले मिले चली है एक अच्छी सी रेस्पी है एफके डिए कि अच्छी स्व